चलिए जानते हैं आज शाम की हिमाचल प्रदेश के सभी जिलों की सिलेक्टेड काम की बड़ी खबरों को। पर अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक कर दीजिए। पैसा स्कूल ट्रेन टीचर थे, फिर भी प्रदेश में नहीं हुई एनटीटी भर्ती, नहीं मिले अड़तालीस शिक्षक। जी प्रदेश के स्कूलों में प्री प्राइमरी कक्षाओं को पढ़ाने के लिए वर्तमान सरकार के कार्यकाल में नई भर्तियाँ नहीं हो पाई। केंद्र से बजट भी आया, स्कूलों में प्री प्राइमरी में बच्चों भी एनरोल हुए और इन बच्चों को पढ़ाने के लिए ट्रेन टीचर भी थी, लेकिन उसके बावजूद शिक्षकों की भर्ती ही नहीं हो पाई। आपको बता दें कि अड़तीस सौ चालीस पाठशालाओं को अट्ठासी सौ सैंतालीस शिक्षक नहीं मिल पाए हैं। वहीं प्रदेश सरकार पहले इस बात का फैसला नहीं कर पाई है कि किसे प्री प्राइमरी के शिक्षकों के लिए किस योग्यता के शिक्षकों को नियुक्त किया जाए, और जब एनटीटी को इसमें शामिल करने का फैसला लिया गया तो विभाग ही आपस में स्पष्टीकरण को लेकर उलझ गए। बार बार कैबिनेट में ये एजेंडा लगा, उसके बाद भी स्कूलों में ये नियुक्तियाँ नहीं हो पाई। आनी के सवाड़ में हादसा, अनियंत्रित होकर खेतों में गिरी कार, एक युवक की मौत, तीन घायल। जय पुलिस थाना आनी के तहत निगान रानाबाग सड़क मार्ग पर एक कार अनियंत्रित होकर हादसे का शिकार हो गई। इस हादसे में कार सवार एक व्यक्ति की मौके पर ही मौत हो गई, जबकि तीन अन्य घायल हुए हैं। मृतक की पहचान संदीप कुमार पुत्र गोवर्धन निवासी गांव ब्रह्माबाग डिगेड़ आनी के तौर पर हुई है। हिमाचल चुनाव में भाजपा के सुरेश भारद्वाज सहित चार प्रत्याशी क्यों खुद को नहीं डाल पाएंगे वोट? जय हिमाचल प्रदेश विधानसभा चुनाव में इस बार कई प्रत्याशी स्वयं को वोट नहीं दे पाएंगे, क्योंकि सियासी समीकरण और रणनीति कुछ ऐसी बनी है कि ये प्रत्याशी अब खुद को भी वोट नहीं दे पाएंगे। कांगड़ा के अंसोली गांव में रात को जोरदार धमाका, रॉकेट समझकर सहमे लोग, घर को नुकसान। जय हिमाचल प्रदेश के जिला कांगड़ा में रात को एक जोरदार धमाका हुआ। कांगड़ा के अंसोली गांव में घर पर एक रॉकेट जैसा विस्फोट पदार्थ आ गिरा। धमाके के बाद लोग सहम गए व तुरंत घरों से बाहर निकल आए। गनीमत रहे कि घर में मौजूद कोई भी शख्स इसकी चपेट में नहीं आया। चूरा में सीएम जयराम बोले, हिमाचल में भाजपा की सरकार जरूर बनेगी। जय मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर ने भाजपा के विजय संकल्प अभियान के तहत चंबा के चूरा में जनसभा को संबोधित किया। उन्होंने दावा किया कि विधानसभा चुनाव के बाद राज्य में भाजपा की सरकार जरूर बनेगी। वहीं भाजपा इस बार रिवाज बदलेगी और प्रदेश में फिर से सरकार बनाएगी। प्रदेश में अठहत्तर से इक्यासी पोलिंग स्टेशन स्थापित, समरहिल पोलिंग में सिर्फ तैंतीस मतदान। जब विधानसभा चुनावों के लिए चुनाव आयोग की ओर से चुनाव आयोग ने अठहत्तर सौ इक्यासी पोलिंग स्टेशन स्थापित कर दिए हैं। इन पोलिंग स्टेशन में से कई पोलिंग स्टेशन ऐसे भी हैं जहां तक पहुंचने के लिए पोलिंग पार्टियों को कई किलोमीटर का लंबा सफर पैदल तय करना पड़ता है। सबसे दुर्गम पोलिंग स्टेशन चंबा का चस्क भटोरी पोलिंग स्टेशन है। यहां तक पहुंचने के लिए पोलिंग पार्टी में बहुत चौदह किलोमीटर का सफर पैदल तय करना पड़ता है। महिला जासूस मामले में चीन एसएमबी से बातचीत, पुलिस ने भेजा लेटर। जिला मंडी के जोगिंदर नगर के तहत चौंतला तिब्बती बौद्धिक मठ से गिरफ्तार की गई संदिग्ध चीनी महिला के दस्तावेजों के सत्यापन के लिए मंडी पुलिस ने चीनी एसएमबी से बातचीत शुरू कर दी है। इसके लिए पुलिस विभाग की ओर से चीनी एसएमबी को लेटर भेज दिया गया है। अब पुलिस विभाग की चीनी एसएमबी से लेटर के रिप्लाई का इंतजार है। इसके अलावा पुलिस अपने स्तर पर भी जांच को आगे बढ़ा रही है, जिसमें विभिन्न एंगल को ध्यान में रखते हुए कार्रवाई की जा रही है।
प्रदेश भर में नशा माफिया के खिलाफ 118 केस। जय पुलिस ने विधानसभा चुनाव के दौरान निर्वाचन आयोग के दिशा निर्देशों का उल्लंघन करने पर अक्टूबर माह में अब तक उल्लंघनकर्ताओं के विरुद्ध मादक पदार्थ अधिनियम के तहत 118 केस दर्ज किए हैं। वहीं प्रदेश भर में पुलिस ने अवैध शराब तस्करी के 409 मामले दर्ज किए हैं। वहीं पुलिस ने विधानसभा चुनाव को लेकर प्रदेश के बॉर्डर एरिया सहित प्रवेश द्वार और बैरियर सील कर दिए हैं। आतंकियों के लिए टूलकिट बना इंटरनेट, यूएनएससी में विदेश मंत्री ने दुनिया को किया आगाह। जब विदेश मंत्री एस जयशंकर ने आतंकवाद को मानवता के लिए सबसे गंभीर खतरों में से एक बताया है। दिल्ली में संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद की आतंकवाद विरोधी समिति की बैठक को शनिवार को संबोधित करते हुए उन्होंने यह बात कही। जयशंकर ने आतंकवाद समूहों की ओर से इस नई टेक्नोलॉजी के दुरुपयोग का भी जिक्र किया। उन्होंने कहा कि इंटरनेट और सोशल मीडिया मंच आतंकवादियों और आतंकी समूहों की टूलकिट में प्रभावशाली उपकरण बनकर उभरे हैं। वहीं जयशंकर ने कहा कि हाल के वर्षों में खासतौर से खुले और उदार समाज में आतंकवादी समूह, उनके वैचारिक अनुयायियों और अकेले हमला करने वाले लोगों ने इन तकनीकी तक पहुंच हासिल करके अपनी क्षमता बढ़ा ली है। नई महिलाओं पर गिद्धों की तरह नजरें, ब्रिटिश रॉयल नेवी की पनडुब्बियों पर यौन उत्पीड़न से हड़कंप। जब ब्रिटिश रॉयल नेवी में शामिल पनडुब्बियों पर तैनात महिला कर्मचारियों के यौन उत्पीड़न की रिपोर्ट से ब्रिटेन में हंगामा खड़ा हो गया है। आरोप है कि पनडुब्बियों पर काम करने वाली महिला कर्मचारियों को डराया धमकाया गया और उनका यौन उत्पीड़न किया गया। आपको बता दें कि आनन फानन में रॉयल नेवी के प्रमुख एडमिरल बेन की ने मामले की जांच के आदेश दिए हैं। वहीं पूर्व नौसेना लेफ्टिनेंट ने पनडुब्बियों पर महिला कर्मियों के यौन उत्पीड़न का दावा किया है। ब्रिटेन की रॉयल नेवी के प्रमुख एडमिरल बेन की ने कहा कि वह इन आरोपों से बहुत ही आहत है कि पनडुब्बियों पर काम करने वाली महिला कर्मचारियों को डराया धमकाया गया और उनका यौन उत्पीड़न किया गया। चमनजी हत्याकांड पुलिस ने सुलझाई डबल मर्डर की गुत्थी, रिश्तेदार ही निकला मां बेटे का हत्यारा। जब जिला सिरमौर के तहत आते पच्छाद उपमंडल के चमनजी गांव में हुए मां बेटे के दोहरे हत्याकांड की गुत्थी को पुलिस ने सुलझा लिया है। पुलिस ने घटना के 10 दिन बाद आरोपी को गिरफ्तार करने में सफलता पाई है। वहीं आरोपी कोई और नहीं बल्कि इसी परिवार का एक रिश्तेदार है। हत्या का कारण निजी रंजिश बताया जा रहा है। पुलिस के अनुसार डबल मर्डर को अंजाम देने के बाद आरोपी अपने ही गांव में था। इस ग्रामीण क्षेत्र में नेटवर्क की समस्याओं के चलते कॉल डिटेल और लोकेशन के जरिए आरोपी तक पहुंच पाना पुलिस के लिए एक चुनौती था, लेकिन पुलिस ने जाल बिछाकर इस मर्डर मिस्ट्री को सुलझाने में सफलता पाई। काम आई राजीव शुक्ला की मेहनत, कांग्रेस के आठ बागी उम्मीदवारों को ने वापस लिया नाम। जब कांग्रेस में बगावत रोकने में कांग्रेस के हिमाचल प्रभारी और सांसद राजीव शुक्ला ने बगावत रोकने के लिए मोर्चा संभाला। राजीव शुक्ला की रणनीति के तहत कांग्रेस में बगावत रोकने में कामयाब रहे। वहीं राजीव शुक्ला के प्रयासों से ही कांग्रेस के आठ बागी उम्मीदवारों ने नामांकन वापस ले लिया है। हालांकि भाजपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा बिलासपुर और शिमला में डेरा डालकर बगावत रोकने के प्रयास करते रहे, लेकिन सफल नहीं हुई। वहीं कांग्रेस प्रभारी राजीव शुक्ला ने ऐसी रणनीति बनाई कि कांग्रेस पार्टी को बागियों ने नामांकन वापस लेकर पार्टी प्रत्याशियों को जिताने के लिए साथ में जुट गए।
मात्र मजाक है कांग्रेस की चार्जशीट, भाजपा के बोल चुनाव से पहले आरोप पत्र का कोई अर्थ नहीं। जब भाजपा ने जारी करने से पहले ही कांग्रेस की चार्जशीट को एक मजाक करार दिया है। हिमाचल प्रदेश के राज्य सहकारी बैंक के अध्यक्ष एवं पूर्व विधायक खुशी राम बाल नाहटा ने शिमला में प्रेस वार्ता को संबोधित करते हुए कहा कि चुनाव के केवल 10 दिन पहले कांग्रेस की चार्जशीट का आना केवल राजनीतिक मजाक बनकर रह गया है। लाखों राशन कार्ड उपभोक्ताओं को आधा किलो ज़्यादा मिलेगा चावल। जे हिमाचल प्रदेश के साढ़े उन्नीस लाख राशन कार्ड धारक परिवारों को नवंबर महीने में आधा किलो ज़्यादा चावल मिलेगा। खाद्य नागरिक और उपभोक्ताओं मामले विभाग ने चावल और आटे के अलॉटमेंट जारी कर दी है। इस महीने राशन कार्ड उपभोक्ताओं को प्रति राशन कार्ड पर साढ़े पाँच किलो चावल दिया गया था, अब इसे बढ़ाकर छः किलो किया गया है। आपको बता दें कि आटे के कोटे में बढ़ोतरी नहीं की गई है। अक्टूबर में दिए गए कोटे की तरह ही नवंबर महीने में भी उपभोक्ताओं को साढ़े बारह किलो आटा ही दिया जाएगा। सस्ता मिलेगा गेहूं का बीज, हिमाचल सरकार ने सोलह रुपये बढ़ाया अनुदान। जे इस बार किसानों को गेहूं का बीज अठारह रुपये दस पैसे प्रति किलो के हिसाब से मिलेगा। इसमें सोलह रुपये अनुदान राशि किसानों को उपलब्ध करवाई जा रही है। एक किलो की कीमत चौंतीस रुपये, इसमें से सोलह रुपये किसानों को अनुदान दिया जाएगा। वहीं किसानों के लिए बिक्री मूल्य अठारह रुपये दस रुपये से निर्धारित किया गया है, यानी एक क्विंटल गेहूं के बीज की कीमत अठारह सौ दस रुपये निर्धारित की गई है। चलिए वह चलते हैं आज शाम की आखिरी खबर। अब एडटेक कंपनियों नहीं दे पाएंगी पीएचडी की डिग्री, यूजीसी ने खत्म की मान्यता। जी पीएचडी करने वाले उम्मीदवारों के लिए बड़ी खबर है। यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन और All India Counselling of Technical Education Institution ने ऐलान किया है कि विदेशी शिक्षण संस्थानों की मदद से एडटेक कंपनियों द्वारा ऑफर किए गए ऑनलाइन पीएचडी कोर्स को यूजीसी मान्यता नहीं देगी। दोस्तों, आज की शानदार खबरों का सिलसिला यहीं समाप्त होता है। अगर आपको जानकारी पसंद आई है तो वीडियो को लाइक, शेयर, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएं कि आप न्यूज़ को किस जिले और पंचायत से देख रहे हैं। Thank you, all the best.